आप सभी के स्वागत बात करेंगे दोस्तों यहाँ पर आलोक इंडस्ट्री के बारे में। इसके जो क्वार्टर वन के रिजल्ट लग चुके हैं दोस्तों उसके बारे में यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। अभी रिजल्ट के बाद में दोस्तों स्टॉक कैसे परफॉर्म करेगा और यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा कि इसका जो इम्पैक्ट रहेगा रिजल्ट का वो कितना दोस्तों यहाँ पर कंपनी के बिजनेस में अच्छा है या बुरा है, कंपनी का जो प्रॉफिट है या लॉस है उसका और रेवेन्यू का जो दोस्तों यहाँ पर असर रहेगा वो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली कंपनी के बिजनेस पर भी होता है और उसका असर आपको यहाँ पर स्टॉक के प्राइस पर भी देखने को मिलेगा। अब देखिए सभी चीज़ें तो सही है दोस्तों और आपको कहूँगा आपको देखना ही पड़ेगी और उसको देखने के बाद ही आप क्लियर हो जाएंगे। देखिए बहुत से यहाँ पर रिटेल इन्वेस्टर छोटा प्राइस का शेयर है बोलकर खरीद के तो बैठ जाते हैं, बट आपको कहूँगा आलोक इंडस्ट्री किस सिचुएशन से गुजर रही है, कंपनी में यहाँ पर इंटरनल या यहाँ पर एक्सटर्नल इश्यू है उसको समझिए। कंपनी के बिजनेस की दोस्तों ग्रोथ कितनी, मैं आपको बार बार ये बात तो आपको रिपीट करते रहूंगा और बताने की कोशिश तो मेरी रहेगी दोस्तों कि बिजनेस सबसे मैटर रखता है किसी भी यहाँ पर कंपनी के बारे में, क्योंकि आप जिस भी कंपनी में यहाँ पर निवेश करें, मैं आपको कहूँगा एक रुपये का यहाँ पर आप यहाँ पर पच्चीस पैसे का भी शेयर रहने दो, बट उस कंपनी का जो यहाँ पर बिजनेस है वो चलने वाला होना चाहिए। और कंपनी क्या करनी चाहिए दोस्तों, कमाने की कोशिश जो होती है कंपनी को हमें ग्रोथेबल देखने को मिलनी चाहिए। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं आलोक इंडस्ट्री का कैसे परफॉर्मेंस रहा अपने क्वार्टर वन के रिजल्ट में। तो यहाँ पर मैं बताना चाहूँगा कंपनी ने कोई दोस्तों डिविडेंड का जो हम यहाँ पर डिस्कस करना चाहेंगे तो कोई भी यहाँ पर कंपनी ने एक रुपए का डिविडेंड अनाउंस नहीं किया है। अब यहाँ पर हम जैसे कंपनी में देखें दोस्तों अलग अलग यहाँ पर उन्होंने पॉइंट रखे हैं, रिपोर्ट जो रिव्यू होते हैं बोर्ड मीटिंग में यहाँ पर आलोक इंडस्ट्री के बारे में सब कुछ यहाँ पर रखा गया है। यहाँ पर कुछ जॉइंट वेंचर के बारे में, कमाई कितनी हुई, कितना बांटना हुआ, यहाँ पर ये जो जो वेंचर किए जाते हैं जॉइंट वेंचर उसके बारे में बताया गया है। और यहाँ पर हम जैसे देखें दोस्तों तो यहाँ पर आप और भी पढ़ सकते हैं, कुछ और भी चीज़ें यहाँ पर डिस्कस की गई है। तो ये ये तो हम बाद में देखेंगे, बट सबसे इंपॉर्टेंट बात हमारे लिए क्या है तो कंपनी ने कितना परफॉर्मेंस किया है अपने बिजनेस में और कंपनी कैसी है। तो थोड़ा मैं आपको ये भी चीज़ बताना चाहूँगा, देखिए आलोक इंडस्ट्री के पास ऐसा मत समझना कि वो खाली आलोक इंडस्ट्री अकेली कंपनी है। आलोक इंडस्ट्री के पास देखिए आलोक इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड है, आलोक सिंगापुर पीटी लिमिटेड है, आलोक इंटरनेशनल, ये सभी कंपनीज इनके पास है दोस्तों। कुल मिलाकर आठ कंपनीज है और जॉइंट वेंचर देखेंगे दो देखने को मिलेंगे। ये सभी चीज़ें मैं आपको यहाँ पर बता इसलिए रहा हूँ, क्या है आपको यहाँ पर जो नॉलेज है दोस्तों वो अच्छा मिलना चाहिए और क्वालिटी आपको यहाँ पर समझ में आनी चाहिए कंपनी की। अब यहाँ पर हम बात करेंगे दोस्तों एक सभी फिगर्स इन करोड़ में है आलोक इंडस्ट्री के नंबर के बारे में। तो total income total income other for जो यहाँ पर रेवेन्यू होता है दोस्तों, इनकम होता है वो मिक्स होता है और ऑपरेशन है जो कंपनी जो अपना टेक्सटाइल का बिजनेस करती है उससे कमाई कैसी कर रही है। अब इस बात को ऐसा निवेशक को लगेगा कि पिछले साल, अब देखिए मैं सभी चीज़ें आपके आगे यहाँ पर रखना चाहूँगा दोस्तों, पूरी तरीके से अंडरस्टैंडिंग करना। यहाँ पर देखिए पिछले साल दोस्तों यहाँ पर तीन सौ सैंतालीस करोड़ का जो यहाँ पर कंपनी ने revenue total income sorry total income generate किया था वो यहाँ पर बढ़कर देखिए one thousand two hundred twenty eight crore हो चुका है। बोले तो कंपनी का हमें यहाँ पर इनकम में रेवेन्यू इनकम और जो रेवेन्यू दोस्तों सब मिक्स करके जो टोटल इनकम बना है वो अच्छी तरीके से इंप्रूव हो रहा है और बढ़िया परफॉर्मेंस देखने मिला है। और दोस्तों मैं आपको और भी एक इंटरेस्टिंग चीज़ बताना चाहूँगा कि देखिए क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर आपको नजर आएगा कि यहाँ पर डिफरेंट है। One thousand four hundred fifty five crore का जो कंपनी ने इनकम कमाया था वो घटकर one thousand two hundred twenty eight crore हो चुका है। ये ऐसा देखकर आप बिल्कुल डिसाइड नहीं कर सकते दोस्तों कि कंपनी में यहाँ पर जो प्रॉफिट जनरेट हुआ है नहीं है, तो हमें देखना पड़ेगा सभी चीज़ें। अभी देखिए यहाँ पर हम टोटल एक्सपेंसेस की बात करें दोस्तों तो एक्सपेंसेस कंपनी का जितना यहाँ पर प्रॉफिट है, यहाँ पर समझिए जो कंपनी ने रेवेन्यू कमाया है उतने में से भी दोस्तों यहाँ पर एक्सपेंसेस ही ज़्यादा है। बोल तो कंपनी ने जो जनरेशन करना चाहिए प्रॉफिट, यहाँ पर बहुत से निवेशक को लगेगा सर आप क्या बता रहे हैं, तो मैं आपको कहूँगा देखिए कंपनी ने लॉस दर्ज किया है, सभी चीज़ें मैं आपको यहाँ पर क्लियर बता दे रहा हूँ। अब यहाँ पर देखिए ये तो बात होगी खाली एक्सपेंसेस डिडक्ट करने की, बाद में तो दोस्तों यहाँ पर टैक्सेस होंगे, टोटल टैक्सेस भी देखना। टोटल टैक्सेस भी डिडक्ट करने के बाद दोस्तों कंपनी के पास लॉस ही लॉस बच रहा है। अब यहाँ पर हम आकर देखें दोस्तों कि कंपनी ने कमाया कितना है और कंपनी के पास टोटल यहाँ पर प्रॉफिट कितना है, नेट प्रॉफिट और लॉसेस कितने हैं। तो यहाँ पर आप खुद देख सकते हैं पिछले साल दोस्तों कितने थे लॉसेस, जो ज़्यादा थे वो कम हो गए हैं। पिछले साल देखेंगे तो आपको बताना चाहूँगा दस हज़ार के भी ऊपर के दोस्तों यहाँ पर करोड़ों में लॉसेस थे, वो घटकर इस बार देखिए खाली ninety two point four lakhs forty four lakhs ऐसे दोस्तों एक ये जो यहाँ पर फिगर से करोड़ में है, तो देखिए बानवे करोड़ का यहाँ पर कंपनी राउंड फिगर हम बोल सकते हैं कि लॉस किया है। अभी यहाँ पर हम और भी चीज़ें देखें तो इसका ई पी एस दोस्तों, ई पी एस भी देखना, अर्निंग पर शेयर ये क्या करेगा कि परफॉर्मेंस दिखाएगा स्टॉक ने रिटर्न के बारे में कैसे परफॉर्म किया, तो कितना डिफरेंट है दोस्तों। पिछले साल देखिए eighty sorry eight point seven three percent का ई पी एस था और अभी देखिए कितना है zero point one nine percent का। बोल तो देखिए किधर है स्टॉक। इस बात को याद रखिए कि कहाँ कैसे कहाँ कंपनी आ रही है और कंपनी का परफॉर्मेंस कैसे है, लॉस ही लॉस है दोस्तों। और ये चीज़ें मैं आपको इसलिए क्लियर कर रहा हूँ कि आप जो यहाँ पर निवेश करके बैठे हो तो आपको पता चलना चाहिए। I hope, मुझे लगता है कि आप यहाँ पर समझ चुके होंगे आलोक इंडस्ट्री के बारे में। मैं ज़्यादा कुछ चीज़ें बताऊंगा दोस्तों, आप चाहे डिटेल पढ़ना या देखना तो मुझे आई बटन पर बता, मैं आपको आई बटन पर वीडियो दे दूँगा, आप देख लेना। Thank you.